हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल Jacpur पे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग Geography यानी भूगोल का वन शॉट वीडियो लेकर आए हैं और ये सभी Objective जो है आप लोगों का जो भी बुक आप लोग पढ़ते हो ना मार्केट से खरीद के वगैरह के, तो उन सबको मैंने एनालिसिस करके सारा का सारा क्वेश्चन जो है हमको उसी लेवल पे मैंने तैयार किया है, ठीक है। यानी इस वीडियो को देख लेने के बाद आप लोग को Geography का मार्केट का वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। और समय आप लोगों के पास बहुत कम बचा है, इसलिए लाइव में हम इन सब सवालों को डिस्कस नहीं कर सकते, क्योंकि लाइव में आपका चार घंटा पाँच घंटा वेस्ट होगा और उतने समय उतने कम समय में यानी कि हम दस से पंद्रह या बीस से पच्चीस मिनट में हम आपको जो है सारा का सारा पूरा का पूरा जो है टॉपिक को ही खत्म कर देंगे, ठीक है। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, शुरू से लेकर अंत तक बने रहना है। और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे चला जाए। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल देखिए क्या कहा जा रहा है, कह रहा है लौह अयस्क किस प्रकार का संसाधन है? और नवीकरण योग्य है क्योंकि यह समाप्त हो जाएगा। ज्वारीय ऊर्जा निम्नलिखित में से किस प्रकार का संसाधन है? पुनः पूर्ति योग्य संसाधन है, ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना है। किस राज्य में काली मृदा पाई जाती है? तो गुजरात में। नवीकरण योग्य संसाधन क्या है? वन, जल और पवन ऊर्जा, इसको याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन राष्ट्रीय संसाधन? तो भैया जल संसाधन जो होता है वो राष्ट्रीय संसाधन है, याद रखिएगा। कौन प्राकृतिक संसाधन नहीं है? तो भवन, जैसे भवन हो गया, आपको कोई पर्सनल चीज हो जाता है तो वो राष्ट्रीय संसाधन में नहीं आएगा। कौन सा एक संसाधन नवीकरणीय संसाधन? तो ज्वारीय ऊर्जा भी नवीकरणीय संसाधन है। नवीकरणीय योग्य संसाधन का उदाहरण है सौर ऊर्जा, याद रखिएगा सौर ऊर्जा भी क्या है? नवीकरणीय योग्य संसाधन है। पूर्वी तट के नदी डेल्टाओं में किस प्रकार की मृदा पाई जाती है? तो जलोढ़ मृदा पाई जाती है, इसको याद रखिएगा आप लोग। नवीकरण योग्य संसाधन नहीं है तो जीवाश्म ईंधन, याद रखना है जो जीवाश्म ईंधन होता है वो समाप्त होने वाला संसाधन है, इसलिए ये नवीकरण में नहीं आएगा। निम्नलिखित में से कौन जैव संसाधन है? तो मानव, मावन, मानव में क्या होता है? जीवन पाया जाता है तो वो जैव संसाधन हो जाएगा। कपास के उत्पादन के लिए निम्नलिखित में से कौन सी मृदा उपयुक्त होती है? तो काली मिट्टी, क से कपास, क से काली, याद रखना है आप सभी को। निम्न में से कौन सी मृदा आमतौर पर रेतीली और लवणीय होती है? तो मरुस्थलीय मृदा। नेक्स्ट सवाल है हमारा, निम्नलिखित में से किस तरीके द्वारा मृदा संरक्षण नहीं होता है? ढाल पर ऊपर से नीचे की ओर हल चलाना, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा जैविक संसाधनों का एक उदाहरण है? तो पशु, पशु में क्या होता है? जान होता है ना, तो जैविक संसाधन। सड़कें व नहरें किस प्रकार के संसाधन है? तो राष्ट्रीय संसाधन है, इसको याद रखिएगा। अगला सवाल है हमारा, किस राज्य में काली मृदा मुख्य रूप से नहीं पाई जाती है? तो भैया राजस्थान, ये सवाल आएगा आपका, ध्यान रखिएगा। उसके बाद जो है इसको ध्यान से पढ़िए, हमारे पर्यावरण में उपलब्ध प्रत्येक वस्तु जो हमारी आवश्यकताओं को पूरा करने में प्रयुक्त की जा सकती है, जिसको बनाने के लिए प्रौद्योगिकी उपलब्ध है, जो आर्थिक रूप से संभव और सांस्कृतिक रूप से मान्य, उसे संसाधन कहते हैं। क्या कहते हैं? संसाधन कहते हैं। नेक्स्ट सवाल है हमारा, भूमि निम्नीकरण में निम्नलिखित में से किसकी भूमिका नहीं है? मधुमक्खी पालन की भूमिका क्या है भैया? कोई भूमिका नहीं है। आपके घर में एक दूध देने वाली गाय है, आप इसे किस तरह के संसाधन मानेंगे? तो जैव संसाधन मानते हैं। जिस भूमि पर खेती की जाती है उसे क्या कहते हैं? तो कृषि योग्य भूमि कहते हैं। इनमें से कौन नवीकरण योग्य संसाधन नहीं है? तो कोयला नहीं है, इसको याद रखिएगा। अगला सवाल है हमारा, कितने किलोमीटर के बाद किसी देश में महासागरीय संसाधन पर अधिकार नहीं होता है? तो 200 किलोमीटर के बाद कोई अधिकार नहीं होता है। भारत में कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत क्षेत्र पठारी भाग है? तो सत्ताईस प्रतिशत। नेक्स्ट सवाल है हमारा, मृदा अपरदन का कौन कारण नहीं है? तो हिम, हिम कोई कारण नहीं होता है भाई।
उत्तरी भारत की सबसे आम मिट्टी कौन सी है? तो जलोढ़ मिट्टी। किस मिट्टी में लौह धातु की अधिकता होती है? तो काली मिट्टी में, ठीक है। यही क्वेश्चन मेरे से एक गलती हो गया था नेक्स्ट सवाल में, ठीक है, मैंने गलती से लाल मिट्टी बोल दिया था, तो उसको आप सही कर लेना, ठीक है। भूगोल का जो मैंने एक वीडियो बनाया था उसमें मैंने गलती मैंने एक्सेप्ट किया, ठीक है, गलती हो गया था। किस प्रकार की मृदा में कंकड़ अधिक पाए जाते हैं? तो बांगर। तो भैया जब बांग कर देंगे ना, कंकड़ अधिक रहेगा तो खाएंगे तो बांग कर देंगे, मना कर देंगे। रियो डी जेनेरो पृथ्वी सम्मेलन आयोजित कहाँ हुआ था? तो ब्राजील में हुआ था। उत्पत्ति के आधार पर संसाधन कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के होते हैं, याद रखिएगा। प्रथम पृथ्वी सम्मेलन और समाप्यता के आधार पर भी दो प्रकार के होंगे। प्रथम पृथ्वी सम्मेलन का आयोजन किस वर्ष हुआ? उन्नीस सौ बिरानवे में। कहाँ पे हुआ? कमेंट बॉक्स में छाप दीजिए। नेक्स्ट सवाल है हमारा, समाप्यता के आधार पर संसाधन कितने प्रकार के होते हैं? दो आ गया ना। बांगर और खादर किस प्रकार की मिट्टी है? तो जलोढ़ मिट्टी के प्रकार है, इसको याद रखिएगा। भारत को विस्तृत रूप से फैली हुई और महत्वपूर्ण मृदा कौन है? तो जलोढ़ मिट्टी। जलोढ़ मिट्टी जो है पूरे भारत में फैली हुई है, इसको याद रखना है आप सभी को, ठीक है। हाँ बाबू। नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित में से कौन सी टिप्पणी प्राकृतिक वनस्पति जात और प्राणी जात के ह्रास का सही कारण नहीं है? तो पशुचारण, ईंधन, लकड़ी एकत्र करना, याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका, इनमें से कौन सा संरक्षण का तरीका समुदाय की सीधी भागीदारी नहीं करता है? वन्य जीव और पशु विहार परिसीमन, याद रखिएगा इसका। नेक्स्ट है हमारा, ये जातियां जिनमें लुप्त होने का खतरा है संकटग्रस्त कहलाती है। जो जो जातियां जो लुप्त होने का खतरा है तो भैया वो संकट आ गया ना उसके ऊपर, हाँ वो लुप्त हो सकती है। नेक्स्ट है हमारा, लुप्त जाति का उदाहरण है एशियाई चीता। नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित में से किस राज्यों में सर्वाधिक अस्थायी वन क्षेत्र है? तो मध्य प्रदेश में अस्थायी वन क्षेत्र ज़्यादा है। अगला सवाल है हमारा, स्थानिक जाति का उदाहरण है निकोबारी कबूतर, याद रखना है आप सभी को। नेक्स्ट है आपका, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में है? मध्य प्रदेश में है। नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित में से कौन सी दुर्लभ जाति है? तो भारतीय जंगली गधा है। नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित में से कौन सुमिदे जाति है? गंगा नदी का डॉल्फिन। भारत में कौन सी जाति काले हिरन के लिए प्रसिद्ध है? तो बिश्नोई जाति काले हिरन की रक्षा के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है, काले हिरन के लिए नहीं, मतलब उससे रिलेटेड करता है बिश्नोई जाति। हिमालय वय क्या है? तो एक औषधीय पौधा है, वही होगा यहाँ पे, ठीक है, वही, ठीक है। उन्नीस सौ बावन में भारत में निम्न में से किस प्रजाति को विलुप्त घोषित कर दिया गया था? तो एशियाई चीता को विलुप्त घोषित कर दिया गया। चिपको आंदोलन का क्या तात्पर्य है? वृक्षों की रक्षा करना। नेक्स्ट है आपका, अंतर्राष्ट्रीय प्राकृतिक संरक्षण और प्राकृतिक संसाधन संरक्षण संघ के द्वारा विभाजन में किस श्रेणी को रखा गया? तो संकटग्रस्त जातियां, दुर्लभ जातियां और लुप्त जातियां, तीनों को रखा गया है, ठीक है, याद रखिएगा। गुलाबी सिर वाले बत्तख किन जातियों में शामिल होता है? तो लुप्त जातियों में शामिल होता है। तो पाँच मिनट में पचास क्वेश्चन आप लोगों को करवा दिए रिवीजन, पाँच मिनट में पचास क्वेश्चन। अब हमें ये कमेंट बॉक्स में आप लोगों को कमेंट करके ईमानदारी से बताना है कि अगर आप लाइव क्लास में होते, किसी का भी लाइव क्लास में रहते, तो क्या पाँच मिनट में पचास क्वेश्चन आपको कोई करवा पाता? इस पचास क्वेश्चन को करवाने में आपको जानते हो दो घंटा का समय लगता लाइव में, और डिजिटल बोर्ड में यह सवाल होगा तो दो घंटा, और हम कराते लाइव में तो कम से कम एक घंटा। बात समझ में आया? और पाँच मिनट में आप लोगों को रिवीजन मैंने करा दिया, इसलिए बाबू आप लोगों से कह रहे हैं कि वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लग रही है, बोलने का मन नहीं कर रहा है, लेकिन फिर भी हम बोले जा रहे हैं, ठीक है। इतनी मेहनत से आप लोगों के लिए वीडियो बना तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना और शेयर करना सभी दोस्तों को, और चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट सवाल पे आते हैं हम लोग।
भारत में जैव विविधता को कम करने वाले कारक कौन से हैं? तो देख लो बाबू, ये सब जो कारक हैं ये कम करने वाले हैं। वन्य जीवों का आवास का विनाश, वन्य जीवों को मारना और शिकार करना, पर्यावरण प्रदूषण और दावानल, ठीक है, ये जो होता है ना ये सब कारण है। चिपको आंदोलन किससे संबंधित है? वनों की कटाई को रोकने से संबंधित है। नेक्स्ट सवाल है हमारा, संयुक्त वन प्रबंधन 1988 में औपचारिक शुरुआत किस राज्य से हुई थी? तो उड़ीसा राज्य से हुई थी, याद रखिएगा। अगला सवाल है हमारा, वन विभाग के अनुसार कुल कुल क्षेत्र का एक तिहाई हिस्सा किस वन का है? तो रक्षित वन का है। भारत में उपलब्ध स्तनधारियों में से कितने प्रतिशत को लुप्त होने का खतरा है? तो 20 प्रतिशत को लुप्त होने का खतरा है, याद रखना है आप सभी को। नेक्स्ट है आपका वन और बंजर भूमि जो सरकार, व्यक्तियों, समुदायों को स्वामित्व में होता है उन्हें क्या कहते हैं? अवर्गीकृत वन कहते हैं। सुंदरवन राष्ट्रीय पार्क किस राज्य में है? तो पश्चिम बंगाल में है, याद रखना है आप सभी को। बक्सर टाइगर रिजर्व राज्य किस में है? तो पश्चिम बंगाल में। भारत में प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब हुई? उन्नीस सौ तिहत्तर में हुई थी, इसको याद रखिएगा। भारत में वनस्पतियों की कितनी प्रजातियां पाई जाती है? तो सैंतालीस हजार प्रजातियां पाई जाती है, याद रखना है। भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन है? तो बाबू मोर है, इसको याद रखिएगा। मानस बाघ रिजर्व राज्य किस में है? तो असम में है। नेक्स्ट सवाल है हमारा, भारत में जैव विविधता में समृद्ध देश है, विश्व की कितनी प्रतिशत उपजातियां भारत में पाई जाती है? तो आठ प्रतिशत जातियां पाई जाती है। अगला सवाल है हमारा, सदाबहार वृक्ष चीड़ एक औषधीय वनस्पति है, यह किस राज्य में पाया जाता है? हिमाचल प्रदेश में पाया जाता है, याद रखना है आप सभी को। नेक्स्ट है, एक सींग वाला गेंडा भारत के राष्ट्रीय उद्यान में मिलता है, तो काजीरंगा में मिलता है। एशियाई सिंह का प्राकृतिक आवास राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? गिर में है, याद रखना है। कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ में है? तो उत्तरांचल में है। नेक्स्ट है आपका सरिस्का वन्यजीव पशु विहार किस राज्य में है? राजस्थान में है, याद रखिएगा। सरिस्का रिस्क है भैया, मैंने ट्रिक बताया था, रिस्क है कहाँ जाने में, राजा लोग का जगह में जाने में क्या होता है? रिस्क होता है, तो हमने ट्रिक में बता दिया था आपको। नेक्स्ट है आपका पेरियार बाघ रिजर्व कहाँ में स्थित है? तो केरल में स्थित है। धरातल पर कितना भाग जल से ढका हुआ है? तो तीन चौथाई, याद रखना है आप सभी को। नेक्स्ट है आपका निम्नलिखित में से जेल की खराब गुणवत्ता, जल है भाई, जल है, जल की खराब गुणवत्ता का कारण नहीं है, असमान वितरण है। नेक्स्ट सवाल है, किसने कहा था बांध आधुनिक भारत का मंदिर है? किसने कहा? जवाहरलाल नेहरू ने कहा। वह राज्य का नाम बताएं जहां घर घर छत वर्षा जल संग्रहण का ढांचा बनाना आवश्यक कर दिया गया है, तो तमिलनाडु में। किस राज्य में विश्व की सर्वाधिक वर्षा होती है? तो मेघालय में, याद रखना है आप सभी को। इंदिरा गांधी नहर किस क्षेत्र को पेयजल उपलब्ध कराती है? पश्चिमी राजस्थान को, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा अलवणीय जल का स्रोत है? स्रोत होगा यहाँ पे, या ठीक है, सही कर लेना, भौम जल, भौम जल, भीम नहीं, भौम जल, वर्षा और सतही जल, ठीक है। नेक्स्ट है, जल दुर्लभता का कारण क्या है? बढ़ती जनसंख्या का बढ़ती आवश्यकताएं, जल का जल का असर, जल का संरक्षण ना होना, जल का असमान वितरण होगा यहाँ पे, इसको सही कर लेना है आप लोगों को। नेक्स्ट है आपका 78 में कह रहा है निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में सिंचाई के लिए लोग गुल अथवा कुल का निर्माण करते हैं? तो पश्चिमी हिमालय में, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट था वो सवाल। नर्मदा बचाओ आंदोलन का सम, समय क्या है? सर, सरदार सर, नर्मदा बचाओ आंदोलन का समय है यहाँ पे नर्मदा बचाओ का समय नहीं होगा, संबंध होगा। नर्मदा बचाओ आंदोलन का संबंध किससे है? तो सरदार सरोवर से है। विश्व में जल की कुल आयतन का कितना प्रतिशत भाग अलवणीय है यह बताना है, 2.5% हो जाएगा। नेक्स्ट है आपका निम्नलिखित में से किस राज्य में बीस बांस होगा यहाँ पे, ठीक है, बांस ड्रिप सिंचाई प्रणाली है तो मेघालय में। इनमें से किस नदी पर बहुउद्देशीय परियोजना नहीं है? तो जो ऑप्शंस होगा वहाँ पर मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, वहाँ ऑप्शंस में था आपका हिमाचल प्रदेश था ना, वहाँ ऑप्शंस में आपका नहीं, हिमाचल नहीं, वहाँ ऑप्शन में था आपका महानदी, नर्मदा और सतलुज, व्यास और यमुना। तो यमुना में नहीं है, बाकी सभी में है आपका, ठीक है, याद रखिएगा, यमुना में सिर्फ नहीं है वहाँ पर। नेक्स्ट है आपका निम्नलिखित में से कौन ताज़ा पानी का स्रोत है? तो भौम जल होगा, भूम जल नहीं, भौम जल, ठीक है, इसको सही कर लीजिएगा, भौम जल होगा। इनमें से राजस्थान की सबसे महत्वपूर्ण परियोजना कौन है? इंदिरा गांधी नहर परियोजना है, याद रखना है आप सभी को। नेक्स्ट है आपका इनमें से किस परियोजना का मुख्य उद्देश्य बाढ़ नियंत्रण है? तो कोसी है बाबू, ठीक है, याद रखिएगा। भारत की नदियों पर अत्यधिक दुष्प्रभाव किसका पड़ा है? बढ़ती जनसंख्या, नगरी नगरीकरण, औद्योगिकरण, कृषि आधुनिकीकरण, इसको याद रखना है। नेक्स्ट है आपका हमारा चौथीवीं शताब्दी में किसने दिल्ली से श्री फोर्ट में क्षेत्र में जल की सप्लाई के लिए हौज खास का निर्माण करवाया? तो इल्तुतमिश ने करवाया था। नेक्स्ट सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर 88 में कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा वक्तव्य बहुउद्देशीय नदी परियोजनाओं के पक्ष में दिया गया तर्क तर्क नहीं है, ठीक है, तर्क नहीं है, तो ये वाला तर्क नहीं है, इसको देख लीजिएगा, ऐसे इग्नोर कीजिए ये सवाल को, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आते हैं 89 में कह रहा है जल की कमी का क्या कारण है? अतिशोषण, अत्यधिक प्रयोग, समाज के विभिन्न वर्गों द्वारा जल का असमान वितरण, ये हो जाएगा, तीनों बात याद रखना है। पश्चिमी राजस्थान में वर्षा जल संग्रहण की रीति के रीति किस कारण से कम हो रही है? किन तो इंदिरा गांधी नहर से बारहमासी जल सुविधा से हो रहा है। सिंचाई के नए सिंचाई ने कई क्षेत्रों में निम्नलिखित में से किसमें परिवर्तित कर दिया था? फसल प्रतिरूप को परिवर्तित किया है। प्रचुर मात्रा में जल उपलब्ध होने के बावजूद जल दुर्लभता कैसी है? तो औद्योगिक कचरों और रसायनों से जल की गुणवत्ता की क्या हुई है? कमी हुई है। नदियों पर बांध बनाने से क्या नहीं होता है? तो सूर्य ग्रहण नहीं होता, वहाँ पे ऑप्शंस होगा, ऑप्शंस में जो है आपका ये वाला जो है ये कभी नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका बहुउद्देशीय परियोजनाओं के से कौन सा लाभ है? तो बांध, बाढ़ पर नियंत्रण होगा, बांध नहीं, बाढ़ पर नियंत्रण होगा, सिंचाई की सुविधा, जल विद्युत उत्पादन, ठीक है। नागार्जुन सागर बांध किस नदी पर है? याद रखिएगा कृष्णा नदी पर है। कृष्ण जी नाग को एक बार अपने वश में कर लिए थे, कहानी याद है ना आप लोग को? हाँ। भारत में कुल विद्युत उत्पादन लगभग 22% प्राप्त होता है जल विद्युत से। जल किस प्रकार का संसाधन है? नवीकरणीय योग्य संसाधन है। राजस्थान में छत वर्षा जल संग्रहण को कहते हैं टांका, याद रखना है। विश्व में जल के कुल आयतन के कितने प्रतिशत भाग महासागरों में पाया जाता है? तो छियानवे दशमलव पाँच प्रतिशत भाग पाया जाता है। दामोदर नदी घाटी परियोजना किस राज्य में है? झारखंड में है। सरदार सरोवर बांध किस राज्य में है प्रभावित होती है? तो गुजरात में है। देखिए लगभग ग्यारह मिनट हुआ है, इसको दस मिनट ही मानिए, और इसमें जो है आप लोगों का लगभग एक सौ क्वेश्चन को हमने कंप्लीट करा दिया। बताइए कौन ऐसा वीडियो होगा जिसमें एक सौ क्वेश्चन को आपको दस मिनट में कंप्लीट कराया जाएगा? तो इसी को आप देखिए, ठीक है, बेकार का फालतू का लाइव क्लास ज्वाइन करके हम क्या करवाएं, ठीक है। आप लोग का समय बर्बाद होता है तो मुझे अच्छा नहीं लगता है, ठीक है ना।
ऊपर से आप लोगों का समय बर्बाद होता है, ऊपर से ये सब सवाल लॉलीपॉप सवाल एग्जाम में पूछता भी नहीं है, ठीक है। और आप लोगों को वही सब घिसा पीटा सवाल लाइव में करा करके मुझे अच्छा नहीं लगता, इसलिए मैंने सोचा क्यों ना वन शॉट वीडियो दे दे। आप उसको स्पीडोमीटर लगा कर दो बार तीन बार भी देखोगे तो आधा घंटा में दो बार तीन बार देख लोगे, है कि नहीं। चलिए नेक्स्ट सवाल पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर हम लोग आते हैं, आ, क्या हो गया, सरदार सरोवर बांध किस राज्य में था? तो गुजरात में। टांका का क्या होता है? तो पीने के पानी को संग्रहित करने की भूमि टैंक को क्या बोलते हैं? टांका कहते हैं। सन 2025 तक कितने लोगों को जल की कमी झेलने की भविष्यवाणी की गई है? तो 20 करोड़ लोगों को की गई है बाबू, ठीक है। उसके बाद है हमारा टिहरी बांध का निर्माण किस नदी पर हुआ है? तो भागीरथी नदी पर हुआ है, याद रखना है। नेक्स्ट है आपका हीराकुंड बांध किस नदी पर है? तो महानदी पर है। भाखड़ा नंगल बहुउद्देशीय परियोजना का निर्माण कहाँ हुआ है? तो सतलुज नदी पर हुआ है। सरदार सरोवर परियोजना नदी किस नदी से संबंधित है? तो नर्मदा नदी से संबंधित है। नेक्स्ट है आपका भारत में सिंचाई का मुख्य साधन क्या है? तीन। महान महानदी डैश होकर गुजरती है तो उड़ीसा से होकर गुजरती है, याद रखना है। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा उस कृषि प्रणाली को दर्शाता है जिसमें एक ही फसल लंबे चौड़े क्षेत्र में उगाई जाती है? तो रोपण कृषि। ये इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको याद रखिएगा आप लोग। अगला सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर 111 में कह रहा है इनमें से कौन एक रबी फसल है? तो चना। निम्नलिखित में से कौन सी फसल फलीदार फसल है? तो दालें। इस सबका ट्रिक हम बता दिए हैं, ट्रिक से याद कर लीजिएगा, ट्रिक वाला वीडियो होगा। सरकार की निम्नलिखित में से कौन सी घोषणा फसलों को सहायता देने के लिए करती है? तो न्यूनतम सहायता मूल्य। आ, उसके बाद एक कर्तन दहन प्रणाली किस कृषि को मणिपुर में कहा जाता है? पामलू। क्या कहा जाता है? पामलू। रोपण कृषि फसल का उदाहरण है चाय का। भारत में चाय का प्रमुख उत्पादक राज्य है असम। रबी फसल नहीं है, कौन नहीं है? चावल नहीं है, ठीक है, वहाँ ऑप्शन रहेगा, पहचान लीजिएगा। नेक्स्ट है आपका निम्नलिखित में से कौन सा फसल रेशेदार फसल नहीं है? तो रबर जो है वो रेशेदार फसल में नहीं आएगा, ऑप्शन से आपको छांटना होगा वहाँ पे। निम्न में से कौन एक रेशेदार फसल है? तो कपास और जूट, याद रखिएगा, ये दोनों को डायरेक्ट आंसर याद कर लीजिएगा। कपास और जूट जो है क्या है? रेशेदार फसल है। नेक्स्ट है आपका निम्न में से किस पेय फसल में भारत का विश्व अग्रणी उत्पादक निर्यातक है? तो चाय। रेशम उत्पादन के लिए रेशम के कीड़ों का पालन को क्या कहते हैं? सेरीकल्चर कहते हैं। गन्ने का प्रमुख उत्पादक राज्य कौन है? तो उत्तर प्रदेश है। नेक्स्ट है आपका किस फसल को सुनहरा रेशा भी कहते हैं? तो जूट को कहते हैं। खरीफ फसल नहीं है, चना। नेक्स्ट सवाल है हमारा 126 में निम्नलिखित में से कौन सी फसल दक्कन पठार में शुष्क तर भागों में काली मिट्टी में उगाई जाती है? तो कपास उगाई जाती है। निम्नलिखित में से किसके साथ ऑपरेशन फ्लड लागू हुआ है? तो श्वेत क्रांति के साथ ऑपरेशन फ्लड लागू हुआ है। नेक्स्ट है आपका निम्नलिखित में से कौन सा खरीफ फसल है? तो चावल खरीफ फसल है। भारत की दो प्रमुख खाद्यान्नों का नाम बताना है, चावल और गेहूं बता दीजिएगा। कर्तन दहन प्रणाली में उत्तर पूर्व राज्यों में डैश रूप में जाना जाता है? तो झूम के रूप में जाना जाता है इसको, ठीक है। नेक्स्ट है आपका ज्वार, बाजरा, रागी भारत में उगाए जाने वाले डैश महत्वपूर्ण है, तो मोटा अनाज है इसको, इसको याद रखिएगा। विश्व में डैश देश में तिलहन उत्पादन अग्रणी है, तो भारत जो है तिलहन में अग्रणी है, इसको याद रखना है। भारत की, की तीन नकदी फसलों के नाम आपको बतानी है, तो गन्ना, तंबाकू और रबड़ याद रखिएगा। अगला सवाल है हमारा 134 में भारत के तीन फलीदार फसलों के नाम बताना है, अरहर, चना और मटर, ये तीन फलीदार फसल हैं, याद रखिएगा। भारत की प्रमुख रेशेदार फसलों के नाम बताना है, तो कपास, सन और जूट, ठीक है। चाय उत्पादक दो राज्यों के नाम बताना है, तो असम और दार्जिलिंग। रबड़ उत्पादक दो राज्यों के नाम है केरल और तमिलनाडु।
नेक्स्ट है उस राज्य का नाम बताना है जहाँ कपास का मुख्य फसल है, तो गुजरात कपास में मुख्य फसल है। चाय के उत्पादन में भारत विश्व का कौन सा स्थान है? तो प्रथम स्थान है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका उस राज्य का नाम लिखे जिसने भारत में हरित क्रांति का श्री गणेश के यानी शुरुआत किया, तो पंजाब किया। गहन कृषि किसे कहते हैं? वह खेती जिसमें अधिक उत्पादन के लिए प्रति इकाई भूमि पर पूंजी और श्रम का अधिक मात्रा में विनियोग विनियोग किया जाता है, यानी उपयोग किया जाता है। उपभोक्ता को किन दो वर्गों में बांटा गया है? एक होता है गरीबी रेखा के नीचे जिसको बीपीएल कहते हैं, एक होता है गरीबी रेखा के ऊपर जिसको एपीएल कहते हैं। किसानों के लाभ के लिए सरकार ने कौन सी योजना शुरू की है? किसान क्रेडिट कार्ड और व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा, याद रखिएगा। खरीफ फसल किसे कहते हैं? खरीफ फसल मानसून के आगमन पर बोई जाती है, सितंबर अक्टूबर में काटी जाती है। उदाहरण चावल, मक्का, बाजरा और कपास। भारत में झूम की खेती के लिए जाने वाले चार राज्यों के नाम बताइए, तो असम, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश और उड़ीसा, याद रखिएगा। नेक्स्ट है 146 में कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा खनिज अपक्षयित पदार्थ के अवशिष्ट भार को त्यागता हुआ चट्टानों के अपघटन से बनता है? तो बॉक्साइट। झारखंड में स्थित कोडरमा में निम्नलिखित में से कौन सा अग्रणी राज्य है? तो अभ्रक का ये ज़्यादा उत्पादन करता है। निम्नलिखित में से निम्न से चट्टानें जो होती है वो किस चट्टान के स्तरों में खनिजों का निक्षेपण और संचयन होता है? तो तलछटी चट्टानों में, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। मोनाजाइट रेत में निम्नलिखित में से कौन सा खनिज पाया जाता है? तो थोरियम पाया जाता है। निम्न में से कौन सा खनिज सबसे कठोर होता है? तो हीरा सबसे कठोर होता है। नेक्स्ट है आपका खनिज का नाम बताइए जिसमें भारत का विश्व में सबसे बड़ा उत्पादक है, तो अभ्रक। किस ऊर्जा को खनिज को काला सोना कहते हैं? तो कोयला को। अत्यधिक खनिज का उदाहरण नहीं है, अधात्विक खनिज का उदाहरण नहीं है तो बॉक्साइट। धात्विक खनिज का उदाहरण नहीं है तो पोटास, पोटास धात्विक धातु नहीं है, ठीक है। बादाम पहाड़ खदानें किस लौह अयस्क की पेटी में स्थित है? तो उड़ीसा झारखंड पेटी में। कहाँ पे? उड़ीसा और झारखंड पेटी में। सर्वोत्तम प्रकार का लौह अयस्क जो है वो कहाँ है? मैग्नेटाइट होगा, ठीक है, ये याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है। भारत में सर्वाधिक तांबा उत्पादक राज्य, तांबा नहीं होगा बाबू, तांबा होगा, ठीक है, तांबा उत्पादक राज्य मध्य प्रदेश। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य मैग्नीज के उत्पादन का सबसे बड़ा है? तो उड़ीसा। उड़ीसा में मैग्नीज सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है। निम्नलिखित में से कौन सर्वोत्तम गुण वाला कठोर कोयला है? तो एंथ्रासाइट। एंथ्रासाइट जो अच्छा कोयला पाया जाता है, ठीक है ना। नेक्स्ट है आपका निम्नलिखित में से किस राज्य में रावत भाटा परमाणु ऊर्जा संयंत्र है? तो राजस्थान में। नेक्स्ट है आपका भारत का सबसे बड़ा बॉक्साइट उत्पादक राज्य कौन है? तो उड़ीसा, याद रखिएगा। चूने का पत्थर किस उद्योग के आधारभूत कच्चा माल है? तो सीमेंट उद्योग का आधारभूत का कच्चा माल है। नेक्स्ट है आपका निम्नलिखित में से कौन एक लौह धातु है? तो मैग्नीज। नेक्स्ट है आपका भारत के दो साइट उत्पादक राज्यों का नाम बताना है आपको, तो झारखंड और उड़ीसा, ठीक है। ये साइट नहीं होगा, ये बॉक्साइट होगा, ठीक है, इसको सही कर लीजिएगा, यहाँ पे यहाँ पे बॉक्साइट होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है आपका देखिए क्या है, अगले सवाल में कह रहा है आपका भारत के दो प्रसिद्ध अधक उत्पादक राज्य, अधक नहीं है अभ्रक होगा, क्या होगा यहाँ पे? अभ्रक होगा, इसको सही कर लीजिएगा, ठीक है, अभ्रक होगा, अभ्रक उत्पादक तो झारखंड और बिहार, ठीक है। भारत के दो महत्वपूर्ण लौह और अयस्क उत्पादक राज्यों के नाम बताना है तो उड़ीसा और गोवा। नेक्स्ट है आपका परंपरागत ऊर्जा के स्रोत क्या है? तो कोयला, पेट्रोलियम, जल विद्युत, प्राकृतिक गैस, परमाणु शक्ति संयंत्र ऊर्जा के स्रोत हैं।
घरों में उपयोग किए जाने वाले दो ऊर्जा संसाधनों के नाम बताइए तो कोयला और प्राकृतिक गैस। नेक्स्ट है आपका जीवाश्म ऊर्जा का उदाहरण देना है तो कोयला और पेट्रोल, ठीक है। भारत के दो महत्वपूर्ण मैंगनीज अयस्क उत्पादक राज्यों के नाम बताना है, मध्य प्रदेश और उड़ीसा, याद रखिएगा। भारत में दो राज्यों के नाम लिखे जहाँ चूना पत्थर पाया जाता है तो मध्य प्रदेश और आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट है आपका निम्न में से कौन सा, इसको ट्रिक से याद कर लेना, ठीक है। ये जो है ना मध्य प्रदेश, दो राज्यों के नाम जहाँ चूना पत्थर पाया जाता है, तो भैया आँख के मध्य में मारोगे ना चूना तो अंधे हो जाओगे, ठीक है, इस तरह से याद करना मध्य। निम्न में से कौन सा उद्योग चूना पत्थर को कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त करता है? तो सीमेंट उद्योग। निम्न में से कौन सी एजेंसी सार्वजनिक क्षेत्र में स्टील को बाजार में उपलब्ध कराती है? तो सेल, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग बॉक्साइट को कच्चे माल के रूप में प्रयोग करता है? तो एल्युमिनियम प्रगलन, याद रखिएगा, कौन करता है? एल्युमिनियम प्रगलन। नेक्स्ट है आपका निम्नलिखित में से कौन सा उद्योग दूरभाष, कंप्यूटर आदि संयंत्र निर्मित करता है? तो इलेक्ट्रॉनिक उद्योग। नेक्स्ट है लौह इस्पात उद्योग को क्या कहते हैं? आधारभूत उद्योग कहते हैं, ठीक है। पटसन उद्योग, पटसन उद्योग के हुगली नदी पर केंद्रित होने के कारण क्या है? कच्चा माल। नेक्स्ट है आपका खनिज धातुओं को कच्चे माल के रूप में प्रयोग करने वाले उद्योग को क्या कहते हैं? तो खनिज आधारित उद्योग कहते हैं, ठीक है, याद रखना है। नेक्स्ट है आपका कच्चे माल को मूल्यवान मूल्यवान उत्पादन में परिवर्तित कर अधिक मात्रा में वस्तुओं का उत्पादन करने को क्या कहलाता है? तो विनिर्माण कहलाता है, ठीक है। अगला सवाल है हमारा भिलाई इस्पात कारखाना किस राज्य में है? छत्तीसगढ़ में है। नेक्स्ट है आपका निम्नलिखित में से कौन सा नगर लोहा इस्पात उद्योग अतिरिक्त वाहन निर्माण उद्योग से है? तो जमशेदपुर। पहला सफल सूती वस्त्र उद्योग अठारह सौ चौवन में कहाँ खोला गया था? तो बम्बई में। निम्नलिखित में से कौन सी एजेंसी सर्वाधिक क्षेत्र से सभी उपक्रमों के लिए अपने इस्पात को बेचती है? तो एस ए I L यानी कि सेल, ठीक है। नेक्स्ट है आपका कृषि आधारित उद्योग नहीं है, तांबा प्रगलन कैसे हो सकता है भैया? वो तो फैक्ट्री में होती है ना। किस शहर को भारत का इलेक्ट्रॉनिक नगर कहते हैं? तो बेंगलोर को कहते हैं। निम्नलिखित में से कौन इलेक्ट्रॉनिक उद्योग उत्पाद नहीं है? तो हवाई जहाज। नेक्स्ट है आपका भारतीय रसायन उद्योग एशिया में स्थान क्या है? तो तीसरे स्थान पर है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका निम्नलिखित में से कौन दो दूरस्थ स्थित स्थान पूर्वी पश्चिम गलियारे से जुड़ा है? तो सिलचर और पोरबंदर, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका निम्नलिखित में से परिवहन का कौन सा साधन दहनांतरण हानियों का देरी को घटाता है? तो पाइपलाइन। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा राज्य हजीरा विजयपुर जगदीशपुर लाइन से जुड़ा नहीं है? तो महाराष्ट्र। <clears throat> नेक्स्ट है आपका इनमें से कौन सा पत्तन पूर्वी तट पर स्थित है जो अंतःस्थलीय तथा अधिकतम गहराई पत्तन है तथा पूर्ण सुरक्षित है? तो विशाखापट्टनम बाबू। नेक्स्ट है आपका निम्न में से कौन सा परिवहन संवाहन भारत में प्रमुख साधन है? तो रेल परिवहन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका निम्न में से कौन सा शब्द दो या अधिक देशों के व्यापार को दर्शाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार, याद रखना है आप सभी को। उत्तर दक्षिण गलियारे का दक्षिणतम बिंदु है कन्याकुमारी। नेक्स्ट है आपका राज्यों की राजधानियों को जिला मुख्यालय से जोड़ने वाली सड़कें क्या कहलाती है? राज्य महामार्ग। नेक्स्ट है गाँव को शहर से जोड़ने वाली सड़कें क्या कहला रही है? अन्य सड़कें। सीमांत सड़क का गठन कब किया गया था? तो 1960 में किया था। सीमांत सड़क का गठन कब किया गया? 1960 में किया था। भारत में राज वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? भारत में वायु परिवहन का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? इसको आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर बताओ, ठीक है। दिल्ली और अमृतसर किस राजमार्ग से जोड़ते हैं? तो राजमार्ग संख्या एक। भारत में सबसे बड़ा पत्तन है मुंबई, ठीक है। तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। उम्मीद करते हैं आप लोगों को आज का ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना है। चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि इस तरह के वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे आता रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.